Hello everyone, welcome to zchem chemistry classes. भाई इस लेक्चर में हम करने वाले हैं बहुत ही अच्छा सा टॉपिक है जिसका नाम है fajans rule. और fajans rule को पढ़ने से पहले हमें पढ़ना है क्या है, polarizing power and polarizability of the ions. Sir ये दोनों टॉपिक समझेंगे, उसके बाद fajans rule, इसके एप्लीकेशन और उससे क्वेश्चंस, ये सारी चीजें करनी। और एक और चीज मैं आपको बता दूं, ये जो सीरीज हमारी चल रही है molecular polarity and the weak chemical forces, इसका ही हमारा थर्ड लेक्चर है। सर पहले दो लेक्चर में क्या कराया था, फर्स्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था van der Waals forces, weak chemical forces. Second lecture में हमने पढ़ा था हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और इन सभी लेक्चर्स को अगर आपको देखना है, सीखना है, तो आप प्लेलिस्ट पर जाओगे zchem के यूट्यूब चैनल पर, वहां पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, सारे के सारे लेक्चर एक सीक्वेंस में मिल जाएंगे, आप आराम से कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। चलिए एक काम करते हैं, हम अपना ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे देखो fajans rule पढ़ने से पहले भाई हमको सीखना है polarizing power क्या होता है, पोलराइजेबिलिटी क्या होता है। सही है। चलिए भाई सबसे पहले हम करते हैं polarizing power and polarizability, ठीक है ना। इसको समझने के लिए भाई मैंने कुछ लाइंस लिख रखी हैं, पहले इनको पढ़ते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, समझ में आ जाता है बहुत अच्छी बात है, और नहीं आता है तो फिर हम समझेंगे, लेकिन बिना समझे नहीं जाएंगे, इतनी टेंशन ना लो। polarizing power की डेफिनेशन सर मैंने लिखा है, the ability of a cation to distort an anion. क्या पढ़ दिया सर, कुछ भी पल्ले नहीं पड़ा, एक चीज तो पता चल गया, क्या, it's a ability of a cation. Sir एक कैटायन की एक एबिलिटी होती है, कैटायन क्या होता है ये तो हमें पता ही नहीं, तो पहले कैटायन समझो भाई, कैटायन क्या होता है यही नहीं पता होगा तो कैसे पता चले भाई। हमको पता है अगर किसी भी स्पीसीज पे पॉजिटिव चार्ज है, जिस पर पॉजिटिव चार्ज होता है उसे हम कैटायन बोलते हैं, मतलब धनायन बोलते हैं, और जिस पर हमारा निगेटिव चार्ज होता है उसे हम क्या बोलते हैं, एनायन बोलते हैं, मतलब ऋणायन बोलते हैं। इतना तो पता है ना। तो भाई जो हमने polarizing power है ये हमारी कैटायन की एबिलिटी है। इसकी अगर हम बात करें, इट्स ए एनायन ससेप्टिबिलिटी, ये हमारे एनायन की प्रॉपर्टी है। भाई ये देखो कैटायन के केस में, कैटायन के केस में हमको क्या देखना है, polarizing power, और एनायंस के केस में हमको देखना है पोलराइजेबिलिटी। भाई दो ही चीजें तो, polarizing power और दूसरी पोलराइजिंग पोलराइजेबिलिटी है। It's a anions susceptibility to getting polarised by a cation. कुछ भी पल्ले नहीं पड़ा ना, चले कोई बात नहीं, इसको हम पल्ले डलवाते हैं। तो इसके लिए हमें करना क्या पड़ेगा सर, हमें कुछ नहीं, अपने लेवल से समझने की कोशिश करते हैं जो हम नॉर्मली समझते हैं। सर उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको एक चीज पता है, Na प्लस, सर मतलब हम कोई कैटायन और एनायन को लेके आए, भाई मैंने कोई कैटायन लेके आया, कैटायन पर कौन सा चार्ज होगा सर, पॉजिटिव होता है। मैं कोई एनायन लेके आया, एनायन पर कौन सा चार्ज होता है सर, नेगेटिव होता है। जब इन दोनों को एक दूसरे के पास लेके आऊंगा तो भाई इनमें अट्रैक्शन फोर्स होगा नहीं होगा, बिल्कुल होगा। भाई कैटायन क्या करेगा, एनायन को खींचेगा नहीं खींचेगा, बिल्कुल खींचेगा। सर कैटायन पर कौन सा चार्ज होता है, पॉजिटिव होता है। एनायन पर कौन सा होता है, नेगेटिव। नेगेटिव का मतलब इलेक्ट्रॉन्स होता है। इसका मतलब एक चीज पता चल रहा है, क्या पता चल रहा है सर, जो कैटायन है उसका जो न्यूक्लियस है इस नेगेटिव के यानी एनायंस के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचने का काम करेगा।
एनायन, यहाँ कैटायन, कैटायन जब एनायन के पास जाएगा, कैटायन जब एनायन के पास जाएंगे, पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव के पास आ रहा है, तो नेगेटिव में कौन होंगे? इलेक्ट्रॉन। ये इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, बिल्कुल खींचेगा, और इसके इलेक्ट्रॉन इस न्यूक्लियस की तरफ खींचना स्टार्ट करेंगे। ये जैसे अभी दूर है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, जैसे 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 पास है इसके इलेक्ट्रॉन क्या कर रहे हैं, ये कैटायन की तरफ क्या करना स्टार्ट करेंगे, पोलराइज होना स्टार्ट करेंगे। तो सर इस डेफिनेशन को अब हम बहुत आसानी से समझ सकते हैं, एक बार कोशिश करते हैं, फिर भी नहीं समझ आया दूसरा तरीका हम देखेंगे। Sir it's a ability of a cation, ये हमारा कैटायन, ये हमारा एनायन। अब टू डिस्टॉर्ट एन एनायन, ये एनायन की प्रॉपर शेप है। सर एनायन की अगर शेप बिगाड़ दी कैटायन ने, है ना, खींचकर, सर उसी को polarizing power कहते हैं। अभी समझ में आ जाएगा। जैसे मेरा ये है, क्या है मैं बोल देता हूँ, मेरा ये कैटायन है, ये मेरा एनायन है। जैसे ये एनायन कैटायन के मैं पास लेके आ रहा हूँ, भाई कैटायन पे क्या है पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज क्या चाहिए उसको, इलेक्ट्रॉन चाहिए, नेगेटिव को खींचेगा। इस एनायन के पास नेगेटिव है, नेगेटिव है तो जैसे ही पास आए इसका नेगेटिव इसके न्यूक्लियस क्या करेगा, इसका न्यूक्लियस इसके नेगेटिव को खींचेगा, तो इसकी शेप क्या कर दी, बिगाड़ दी इसने, कैटायन ने बिगाड़ दी। तो सर कैटायन की शेप बिगाड़ने की जो एबिलिटी है, that ability is known as polarizing power. फिर से समझ लो, क्या किसी भी कैटायन से किसी भी एनायन की किसी भी एनायन को डिस्ट्रॉय करने की एबिलिटी क्या कहलाती है हमारी, polarizing power कहलाती है, डिस्टॉर्ट करने की एबिलिटी, ठीक है ना। सर पोलराइजेबिलिटी क्या होती है, ये एनायन कितना पोलराइज हो रहा है, कितना पोलराइज हो रहा है, that is known as polarizability. It's a anion susceptibility to getting polarized by the cation. इस कैटायन के द्वारा ये कितना, भाई इतना डिस्टॉर्ट हुआ, इतना हुआ, इतना हुआ, कितना हुआ, ये हमारी क्या कहलाती है, पोलराइजेबिलिटी। सर दो चीज समझ में आ रही है मेरे, एक चीज ये समझ में, cation polarizing power, anion polarizability. Cation का काम क्या है, इलेक्ट्रॉन को खींचना। सर जितना ज्यादा खींचेगा उसकी polarizing power उतनी ज्यादा। सर एनायन से क्या है, एनायन से जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचे जाएंगे वो उसकी पोलराइजेबिलिटी। मुझे लगता है इतनी बात शायद आपको समझ में आ रही हो। एक काम करते हैं हम, हम आगे अपना स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं, कुछ इसको यहां से समझने की कोशिश करते हैं। अगर फिर भी आपको समझ में नहीं आ रहा है, कैटायन क्या करता है, एनायन के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचेगा। सर ये मैंने कैटायन ले लिया है ना, ये मैंने एक एनायन ले लिया। सर एनायन में क्या होता है, एनायन में प्लस भी होता है माइनस भी होता है, कैटायन प्लस भी होता है माइनस भी होता है। मैं कैटायन के साइज को छोटा मान के चलूंगा क्योंकि भाई इलेक्ट्रॉन निकल जाता है, अट्रैक्शन फोर्स बढ़ जाता है, उसका साइज छोटा हो जाता है। ये सब लास्ट सीरीज जो हमने पढ़ी थी ना, उसमें हम सब कुछ कर चुके हैं प्रॉपर्टीज ऑफ एटम वाली सीरीज में, तो उसमें मुझे लगता है उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब एक चीज सोचो, क्या चीज सोचो भाई, जैसे इस कैटायन को मैं इसके पास लेके गया, जैसे मैं इसके पास लेके, इसका जो प्लस है, इसका जो प्लस है, इसके निगेटिव को अपनी ओर खींचेगा। सर खींचेगा तो उससे क्या हो जाएगा, उससे ये हो जाएगा कैटायन का साइज तो सेम ही रहेगा, उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, इसमें पोलराइजेशन होता है लेकिन बहुत ना के समान हम नेग्लेक्ट कर देते हैं क्योंकि इसका साइज छोटा होता है। और एनायन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर इसका जो ये कुछ इस टाइप का साइज था लेकिन कुछ ऐसे हो जाएगा। ऐसे क्या, क्योंकि वह पॉजिटिव है निगेटिव को खींचेगा, निगेटिव इस साइड आ जाएगा और पॉजिटिव को रिपेल करेगा तो पॉजिटिव पीछे की साइड पहुंच जाएगा। तो सर इसमें पहले कुछ था नहीं, लेकिन अभी ये क्या पोल्स में डिवाइड हो रहे हैं, प्लस प्लस इधर जा रहा है, माइनस इधर जा रहा है, पोल्स वन है हमारे, प्लस माइनस पोल्स वन है, मतलब पोलराइजेशन हो रहा है। सर इस पोलराइजेशन का कितना एक्सटेंट है, that is known as polarizability. इस कैटायन ने, इस कैटायन ने इसको कितना पोलराइज किया है, ये इसकी polarizing power कहलाती है, और ये एनायन कितना पोलराइज हुआ है, ये इसकी पोलराइजेबिलिटी कहलाती है। मुझे लगता है इतनी बात आपको समझ में आ गई। सर बात तो ये आती है क्या सर कोई भी कैटायन की polarizing power हम कैसे बताएंगे किसकी ज़्यादा है किसकी कम है? अगर कोई मान लो मेरे पास में एनायन दे दिया, उसमें हम किसकी बताएंगे किसकी पोलराइजेबिलिटी ज़्यादा है किसकी कम है। जैसे मैंने कह दिया, मैंने ये ले लिया एन ई प्लस है और ये मेरे पास पता है के प्लस है, भाई दोनों ही कैटायन है, दोनों पे एक एक पॉजिटिव चार्ज है। मैं आपसे पूछता हूँ सर इन दोनों को अगर भेज दिया जाए किसी एनायन से इलेक्ट्रॉन खींचने के लिए तो इनमें से कौन ज्यादा खींचेगा, किसकी पोलराइजेशन पावर ज्यादा होगी? पहला तो क्वेश्चन हमारा ये होता है। मान लीजिए दूसरा ये हो गया सी एल माइनस और दूसरा मेरा हो गया बी आर माइनस, इनकी बात करूं सर दोनों ही हेलोजन है, दोनों पर एक एक निगेटिव है। अब मुझे कैसे पता चलेगा किसमें से इलेक्ट्रॉन ज्यादा खींचेंगे, यानी पोलराइजेबिलिटी किसकी ज्यादा होगी? सर इसके जवाब देने के लिए आया है हमारे पास कौन, fajans rule. Fajans rule इसके जवाब बहुत आसानी से दे देता है। चलिए एक काम करते हैं, fajans rule को स्टार्ट करते हैं। ठीक है भाई, fajans rule को स्टार्ट। भाई एक चीज मेरे को पता चल गया, क्या पता चल गया? fajans rule बताने क्या वाला, दो चीजें बताने वाला है। ये कैटायन की, कैटायन की क्या बताएगा, polarizing power, और एनायन की क्या बताने वाला है, पोलराइजेबिलिटी। ठीक है भाई, हमको पता है, हमको पता है polarizing power में क्या करना है, इलेक्ट्रॉन को खींचना है। तो सर कौन खींच सकता है, बहुत ही आसान से टर्म है। अगर आपने लास्ट सीरीज देख रखी है तो आपको प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, सारी की सारी आराम से हो जाएंगी। सर पहली कंडीशन तो ये कि अगर कैटायन को इलेक्ट्रॉन खींचना है तो सर कैटायन छोटा होना चाहिए। क्यों होना चाहिए छोटा? क्योंकि सर भाई छोटा होगा, उसका साइज छोटा होगा तो अट्रैक्शन फोर्स तो ज्यादा होगा ना, और अट्रैक्शन फोर्स जितना ज्यादा होगा वो इलेक्ट्रॉन को उतना ही ज्यादा खींच सकता है। कहने का मतलब सर ये हो गया। polarizing power of cation की बात करूं तो साइज क्या होना चाहिए भाई, स्मॉल साइज, मैं बोल सकता हूं स्मॉल साइज।
Small size of cation. Sir cation का साइज क्या होना चाहिए? स्मॉल। साइज छोटा होगा, अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा होगा, इलेक्ट्रॉन को ज्यादा खींचेगा, पोलराइजेशन ज्यादा हो जाएगा, इसका मतलब इसकी पोलराइजेबिलिटी बढ़ जाएगी। पहली बात समझ में आ गई। सर दूसरी बात क्या है? सर दूसरी बात यह है हाई चार्ज, या फिर हम बोल सकते हैं लार्ज चार्ज, या फिर हाई चार्ज ही बोल देता हूँ, हाई चार्ज। चार्ज क्या होना चाहिए भाई? ज्यादा, यानी जो पॉजिटिव चार्ज है भाई, पॉजिटिव चार्ज जितना ज्यादा होगा इलेक्ट्रॉन को उतना ही ज्यादा तो खींचेगा। तो सीधी सीधी बात है सर, polarizing power ज्यादा करनी है तो हमको करना क्या पड़ेगा? अगर polarizing power ज्यादा होने के लिए हमको ला-, स्मॉल साइज चाहिए, कैटायन छोटा होना चाहिए, लेकिन उस पर पॉजिटिव चार्ज ज्यादा होना चाहिए। अगर ऐसा है तो polarizing power हमारी ज्यादा। मुझे लगता है इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सर हमारा एनायन छोटा होना चाहिए, चार्ज ज्यादा होना चाहिए, आराम से वो खींच सकता है किसी को भी। अब सेम कहानी हमें इधर करनी है, किधर करनी है भाई? एनायंस के केस में। सर एनायंस के केस में क्या है? एटम यानी कैटायन इलेक्ट्रॉन्स को खींच रहा है, एनायन से तो इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं ना, इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं। अगर एनायन का साइज छोटा हुआ, अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा होगा, अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा होगा तो इलेक्ट्रॉन को जाने देगा? नहीं जाने देगा। इसका मतलब एनायन का साइज सर बड़ा होना चाहिए। अगर बड़ा होगा तो उसके न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन बाहर होंगे, बाहर से आराम से खींच ले जाएगा कैटायन। कहने का मतलब है सर एनायन का साइज जितना बड़ा होगा इलेक्ट्रॉन उतनी जल्दी जा सकते हैं, उतनी जल्दी जा सकते हैं, यानी पोलराइजेशन उनमें बढ़ जाएगा। सर कहने का मतलब ये हो गया, यहाँ पर क्या होना चाहिए? लार्ज साइज ऑफ एनायन। क्या होना चाहिए भाई? Large size of anion. Anion का साइज बड़ा होना चाहिए भाई, इसके अपोजिट ही तो जा रहे हैं। जब कैटायन छोटा होगा जल्दी खींचेगा, पोलराइज पावर बढ़ेगी। पोलराइजेबिलिटी ज्यादा होने के लिए क्या होना चाहिए भाई? साइज एनायन का क्या होना चाहिए? बड़ा। एनायन का साइज बड़ा हो तो जल्दी से आराम से इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे। तो पहली बात समझ में आ गई। दूसरी बात की बात कर लेते हैं। दूसरी बात अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या था सर? हाई चार्ज होना चाहिए, जितना पॉजिटिव चार्ज होगा उतना ही ज्यादा खींचेगा। सर यहाँ पर भी हाई चार्ज होना चाहिए। आपको सर उल्टा नहीं हुआ यहाँ, कम चार्ज नहीं होना चाहिए? नहीं भाई, ज्यादा होना चाहिए। क्यों ज्यादा होगा भाई? ज्यादा चार्ज होगा, ज्यादा निगेटिव होगा, ज्यादा निगेटिव चार्ज बढ़ने से साइज बढ़ता है। नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा, साइज बढ़ेगा, साइज बढ़ेगा तो पोलराइजेबिलिटी भी बढ़ेगी। सर इसका रीजन हम पहले ही बता चुके हैं, साइज क्यों बढ़ता है, आप पुराने लेक्चर्स जाके देख सकते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज आपको समझ में आ गई। सर दो चीजें हमने बोली, एक कैटायन की और दूसरी एनायन की। क्या क्या अच्छा, कैटायन में सर साइज छोटा होना चाहिए, चार्ज ज्यादा होना चाहिए। एनायन में सर साइज बड़ा होना चाहिए, चार्ज भी ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। अब देखो इसमें हमारे दो फैक्टर और आते हैं, किसमें आते हैं हमारे कैटायन की केस में। सर हमारे पास दो केसेस होते हैं, एक तो इनर्ट गैसेस कॉन्फ़िगरेशन होता है और एक हमारा स्यूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन होता है। सर इसका मतलब क्या है, देखो इसका मतलब समझ लो। अगर मैं बात करूं इनकी helium, neon, argon, krypton, xenon, और रेडॉन, ठीक है भाई। इनका एटॉमिक नंबर आपको पता होगा, इसका कितना होता है 2, 10, 18, 36, 54 और 86, ये होता है सर, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं भाई, इन ये जो एटॉमिक नंबर लिख रहे हैं ना, ये वाले, इन्हें हम इनर्ट गैस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं। इनर्ट गैस, क्योंकि इनर्ट गैसेज है, है ना। और ऐसे कुछ देखिए, एक काम करते हैं, भर के देख लेते हैं, एक बार दो केस ले लेते हैं। एक तो मैंने ले लिया Na प्लस और दूसरा मैंने ले लिया Cu प्लस, ठीक है भाई। इन दोनों में से polarizing power किसकी है, दोनों कैटायन है ना, पोले सॉरी पावर लिख रहा हूं, polarizing power, इनकी क्या बताना है हमको, polarizing power बतानी किसकी ज्यादा होगी। और polarizing power अगर मैं आपसे कहूं तो भाई polarizing power हमारी होती है Cu की ज्यादा, और इसका रीजन क्या होता है वो सुन लीजिए। हम पहले तो ये जानेंगे कंसेप्ट क्या है। भाई कंसेप्ट ये है कि किसी में S2 या P6 या D10 आ रहा है, और ये हमारा क्या है, स्यूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन। क्या है, pseudo, pseudo inert, inert gas configuration, configuration. देखिए भाई, स्यूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन अगर किसी भी एलिमेंट का आता है तो उसकी polarizing power जो इनर्ट गैस वाले कॉन्फ़िगरेशन है उससे ज़्यादा होती है। ज़्यादा होने का मतलब जैसे हमने दो केस में देखा Na प्लस और Cu प्लस, इन दोनों में से polarizing power किसकी ज़्यादा होगी, तो भाई Na प्लस और किसका, Na का और Cu का इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन कर लेते हैं पहले, ठीक है ना। ठीक, Na इधर लिखो, Cu इधर लिखो। Na की बात करूं तो कितना होता है 11, Cu में कितना होता है सर 29। करो भाई one S two, two S two, two P six, three S one. यहाँ करेंगे कितना हो जाता है one S two, two S two, two P six और three S two, three P six, फिर फोर एस वन और थ्री डी टेन, यही होता है, ठीक है सर। अब एक काम करते हैं, इनमें से हमने क्या किया, एक प्लस लगाया, इधर भी हमने एक प्लस लगाया। अगर प्लस लगाया तो भाई यहाँ से क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, कहाँ से निकलेगा, थ्री एस से। इसमें प्लस लगाया, एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, कहाँ से निकलेगा, फोर एस से, बाहर वाली सेल से निकलता है ना, बाहर वाली फोर है, थ्री डी तो उसके अंदर होती है, ठीक है सर। ये सब हम पहले पढ़ चुके हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। अब इसमें इलेक्ट्रॉन काउंट करो, इसमें, इसमें कितने बचे भाई, बचे हुए इलेक्ट्रॉन देखो, इसमें दो और दो चार और छः दस, इसमें इलेक्ट्रॉन बचे सर दस, ठीक है। यहाँ पर दो चार है ना, और छह कितने दस हो गए, दस दो बारह और छः अठारह, अठारह और दस कितने हो गए, अठारह और दस हमारे हो जाएंगे अड़तीस, ठीक है भाई।
सॉरी क्या बोल रहा हूँ, अठारह दस हो जाएंगे हमारे अट्ठाईस, ठीक है अट्ठाईस हो गए। ओके, अब एक चीज देखो, इसका जो, अ, टोटल इलेक्ट्रॉन आ रहा है वो टेन है, इसमें कितना आ रहा है ट्वेंटी एट। यहाँ पर देखो इसमें टेन है कहीं, ये रहा, ट्वेंटी एट है कहीं नहीं। इसका मतलब है कि जो Na प्लस है, इसका मतलब है कि जो Na प्लस है इसका जो इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन है वो किस टाइप का है, इनर्ट गैस के टाइप का है। कैसा है, इनर्ट गैस टाइप। और इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है उसमें ये इनर्ट गैस के बराबर तो नहीं आ रहा, लेकिन देखो डी टेन फुलफिल्ड है, पी भी फुलफिल्ड है, एस भी फुलफिल्ड है, यानी कि अगर जिसमें S two P six D ten इस टाइप से आ रहा है तो उसे हम क्या बोलते हैं, स्यूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन। और इसमें स्यूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन है, और जिसमें pseudo inert gas electronic configuration होता है उनकी पोलराइजेशन पावर अदर की अपेक्षा ज्यादा होती है। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है भाई कि यहाँ पर इन दोनों में से किसकी पोलराइजेशन पावर ज्यादा होगी, किसकी होगी भैया, हाँ सी यू प्लस की ज्यादा होगी। बस एक पॉइंट तो हमें ये बताना था, क्या बताना है, चलो यहाँ पर लिख देता हूँ मैं आपको, चलो इसी पेन से लिख देता हूँ। क्या करना है आपको, आ, जो पोलराइजिंग पावर है वो किसकी ज्यादा होगी भाई, स्यूडो इनर्ट, स्यूडो इनर्ट की ज्यादा होगी किससे, इनर्ट कॉन्फ़िगरेशन से, कॉन्फ़िगरेशन से। मुझे लगता है ये वाला पॉइंट भी आपको समझ में आ गया। मोस्टली ये बुक्स में लिखा होता है, समझ में नहीं आता। सर समझने का सीधा सीधा फंडा ये है कि अगर आप कर रहे हो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, कैटायन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इनर्ट गैस के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के जैसा आ गया और एक है उसके जैसा नहीं है लेकिन फुलफिल्ड ऑर्बिटल्स हैं, तो उसकी पोलराइज पावर इनसे ज्यादा हो जाएगी। बस इतना बोला है हमने। अभी अगला अगर हम बात करें तो आगे हम एक और पॉइंट कर सकते हैं, वो है हमारा charge density. Charge density, sir charge density का फॉर्मूला हमारा जो चार्ज डेंसिटी है वो हमारी प्रोपोर्शनल होती है, वो हमारी प्रोपोर्शनल होती है चार्ज पर रेडियस के, चार्ज पर रेडियस के। जितना ज्यादा चार्ज उतनी ज्यादा चार्ज डेंसिटी, जितना रेडियस कम उतनी ज्यादा चार्ज। चार्ज का घनत्व कितना ज्यादा है भाई, जितना ज्यादा चार्ज होगा हाई चार्ज होगा, साइज स्मॉल होगा, तो वही चीज है। बस इन दोनों से मिलाकर ये वाला पॉइंट बन गया, बाकी कुछ नहीं है। तो मुझे लगता है चारों पॉइंट समझ में आ गए। एक बार फिर से शांति से समझ लीजिए, सुन लीजिए, फिर हम इसके एप्लीकेशंस करने वाले हैं, जो कि हमारा लास्ट टॉपिक रहेगा। देखिए सुनिए, fajans rule क्या कहता है। सबसे पहले हमने polarizing power और पोलराइजेबिलिटी को जाना। polarizing power क्या थी, किसी भी कैटायन का एनायन को डिस्ट्रॉय करने की एबिलिटी polarizing power कहलाती है, और किसी भी एनायन का कैटायन के द्वारा पोलर, अ, डिस्टॉर्ट होने की कैपेसिटी क्या कहलाती है, ससेप्टिबिलिटी क्या कहलाती है, वो उसकी, अ, पोलराइजेबिलिटी कहलाती है। अब किसी कैटायन की polarizing power कितनी कब ज्यादा होगी, जब ये छोटा होगा, चार्ज इस पर ज्यादा होगा।
इसकी पोलराइजेबिलिटी कब ज्यादा होगी? जब ये बड़ा होगा, चार्ज भी इस पर ज्यादा होगा। दूसरी बात, इनमें दो केस आ जाता है सर, दो कैटायन है मेरे पास में, एक तो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन वाला है, दूसरा सूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन वाला है। तो सूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन वाले की, आ, पोलराइजिंग पावर ज्यादा हो जाती है। दूसरा हमारा यहाँ पर ये चार्ज डेंसिटी जितनी ज्यादा होगी उसकी पोलराइजिंग पावर उतनी ही ज्यादा होगी। ठीक है भाई, इतनी बात हमें समझ में आ गई। अब हम करते हैं अगला topic, that is applications of Fajans rule. Applications of Fajans rule. Sir Fajans rule का काम क्या है, कहाँ कहाँ हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है? सर पहली बात आपको बता दूं, पहली बार आपको बता दूं, बहुत मस्त चीज है। fajans rule ये कहता है सर polarizing power जितनी ज्यादा हो या पोलराइजेशन जितना ज्यादा होगा, है ना, polarization, polarization is directly proportional to the covalent nature. भाई बहुत बेहतरीन ये हमारे एप्लीकेशन है, कोवेलेंट नेचर, बहुत बेहतरीन, जिसे हम बोलते हैं कि जहां से बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे सॉल्व होते हैं। इस चीज को तो भूलना मना ही मान लो। पोलराइजेशन जितना ज्यादा होगा, पोलराइजेशन जितना ज्यादा होगा उसमें कोवेलेंट करैक्टर उतना ही ज्यादा होता है। सर ऐसा क्यों? भाई हमको पता है कैटायन था यहाँ, एनायन था यहाँ, इसने क्या किया, इलेक्ट्रॉन को खींचा, इलेक्ट्रॉन को खींचा तो इलेक्ट्रॉन इसके इसके बीच में आ रहे नहीं आ रहे, इलेक्ट्रॉन आ गई जहां, इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इन दोनों एटम्स के बीच में आ गई। सर इस तरह की शेयरिंग को क्या कहते हैं, कोवेलेंट करेक्टर। कहने का मतलब है कोवेलेंट नेचर, कोवेलेंट बॉन्ड बनना, सह संयोजक बंध, जिसमें दोनों की शेयरिंग होती है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन बीच में आ रहा है, दोनों के न्यूक्लियस के बीच में आ रहा है, और जितना बीच में होंगे उनका कोवेलेंट नेचर उतना ही ज्यादा। सर एक चीज समझ में आ गई, जितना ज्यादा पोलराइजेशन होगा कोवेलेंट नेचर भी उतना ही ज्यादा। चलिए भाई दूसरा क्या है सर, दूसरा ये है, अगर हम बात करें सर किसकी, fajans rule के अकॉर्डिंग पोलराइजेशन जितना ज्यादा कोवेलेंट नेचर उतना ज्यादा। भाई पोलराइजेशन जितना ज्यादा होगा, और हम इसको छोड़ो यहीं से करते हैं कोवेलेंट नेचर, आपको पता है कोवेलेंट नेचर जितना ज्यादा होगा, कोवेलेंट नेचर जितना ज्यादा होगा, भाई आयनिक नेचर तो उतना ही कम होगा, आयनिक नेचर उतना ही क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, होगा नहीं? पहले तो ये बताओ भाई दो चीजें, एक कोवेलेंट नेचर और दूसरा आयनिक, तो दोनों एक दूसरे प्रोपोर्शनल है। कोई hundred percent, hundred percent molecule में अगर हम देखें हंड्रेड परसेंट आयनिक नहीं है, मान लो एट्टी परसेंट आयनिक है तो बाकी कोवेलेंट नेचर कितना होगा, ट्वेंटी परसेंट होगा। कुल मिलाकर दोनों को मिलकर ही तो हंड्रेड परसेंट बनता है। अगर हमारा कोवेलेंट नेचर बढ़ेगा तो आयनिक करंट नेचर हमारा कम हो जाएगा। और हम एक और चीज जानते हैं, एक और चीज क्या जानते हैं भाई, एक चीज और लास्ट एप्लीकेशन हमारी ये मान लेते हैं, हम अगर बात करें आयनिक नेचर, आयनिक नेचर जितना ज्यादा होता है, आयनिक नेचर जितना ज्यादा होता है उनका मेल्टिंग पॉइंट, गलनांक, मेल्टिंग पॉइंट उतना ही ज्यादा होता है। सर ये तीन चीज आपको ध्यान रखनी है, क्वेश्चंस भी यहीं से आते हैं। तीन चीजें कौन सी सर, एक बहुत ही प्यार से बता रहा हूँ। polarization, polarization बढ़ा, कोवेलेंट नेचर बढ़ेगा, कोवेलेंट नेचर बढ़ेगा, आयनिक नेचर कम होगा, आयनिक नेचर कम होगा तो क्या मेल्टिंग पॉइंट भी कम हो जाए, क्योंकि हम एक चीज जानते हैं, वो जो मॉलिक्यूल जितना ज्यादा आयनिक होगा उसका मेल्टिंग पॉइंट उतना ही ज्यादा होगा। सर यहाँ से हम एक काम करते हैं, क्वेश्चन करके देखते हैं, और क्वेश्चन हमसे सॉल्व हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना। इसका मतलब हमें कंसेप्ट जो समझ में आ रहा है। पहला क्वेश्चन ले, तीन क्वेश्चन है, ज्यादा नहीं। पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या है, N F, N A C L, N A B R, N A I. Sir इन चारों में से किसमें कोवेलेंट नेचर ज्यादा होगा? पहले सब देखो, चार चीजें हमें देखनी है, कौन कौन सी सर पहले हम देखने वाले हैं इसमें कौन कौन सी चार चीजें। पहला polarization, polarization, दूसरा कोवेलेंट नेचर, तीसरा आयनिक नेचर और चौथा मेल्टिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट। चलिए सर देखें, ठीक है। polarization के लिए हमको एक चीज पता थी, कैटायन की polarization, वो polarizing power ज्यादा होनी चाहिए, है ना, और एनायन की पोलराइजेबिलिटी ज्यादा होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? पोलराइजेबिलिटी। और सर कैटायन की polarizing power ज्यादा होने के लिए साइज क्या होना चाहिए? साइज कम होना चाहिए, और चार्ज, चार्ज क्या होना चाहिए सर? चार्ज ज्यादा होना चाहिए, यही था ना। और एनायन के केस में आपको क्या देखना है? एनायन के केस में आपको देखना है साइज क्या होना चाहिए, बड़ा, और चार्ज, चार्ज भी ज्यादा होना चाहिए, यही तो था। ठीक है सर, इतनी सी चीजें और इन्हीं चीजों से हम पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। सर कैसे देखेंगे, देखिए बस इतनी सी चीजें आपको ध्यान रखनी है और इनसे हम सारी की सारी चीजों को सॉल्व कर लेंगे। ठीक है भाई, इसको मैं हटा देता हूँ। अभी देखिए यहां पर अगर इन चारों में देखूं तो भाई Na प्लस है, F minus, Na plus C L minus, Na plus B R minus, Na plus I minus. Sir cation के केस में अगर हम देखें तो कैटायन का साइज छोटा होना चाहिए, चार्ज बराबर, चार्ज बड़ा होना, ज्यादा होना चाहिए। सर यहाँ पर देखो Na plus, Na plus, Na plus, Na plus, चारों में सर Na प्लस है, इसका मतलब कोई भी कैटायन छोटा या बड़ा होगा नहीं होगा। सर इसमें तो चारों के केस में कैटायन सेम है, और जब कैटायन सेम है भाई, यहाँ ये प्लस, यहाँ ये प्लस, यहाँ ये प्लस, यहाँ ये प्लस, प्लस तो सब में बराबर है, लेकिन एक चीज है, क्या चीज है? चीज ये है सर कि जो हमारे एनायन है, एनायन का साइज अलग अलग है। एफ का साइज छोटा होता है, सी एल का उससे बड़ा होता है, बी आर का उससे भी बड़ा होता है, और आई का सबसे बड़ा होता है। होता नहीं होता है? बिल्कुल होता है sir. F C L B R I आपने पढ़ा होगा बहुत अच्छे से, है ना।
आपने पढ़ा होगा बहुत अच्छे से, फ्लोरीन का साइज सबसे छोटा होता है, क्लोरीन का उससे बड़ा, ब्रोमीन का उससे बड़ा, आई का सबसे बड़ा। तो भाई पोलराइजेशन सबसे ज्यादा किसमें होगा तुम ये देखो। अगर मैं देखता हूं यहाँ, तुम खुद देखो यहाँ पर, ये प्लस क्या करेगा, नेगेटिव को खींचेगा, प्लस नेगेटिव को खींचेगा, इधर भी पोलराइजेशन करेगा, इसमें किसमें सबसे ज्यादा होगा? प्लस तो खींचने वाला सब में बराबर है, किसमें सबसे जल्दी खिंच जाएगा सर? इसमें, क्योंकि इसका साइज बड़ा है, साइज ज्यादा होना चाहिए, साइज किसका, उसी का बड़ा है, साइज बड़ा है तो पोलराइजेशन इसमें ज्यादा होगा। सर हमें एक चीज निकालनी, हमने यहाँ से क्या निकाल लिया, इधर से अगर इधर जाएंगे तो अगर हम बात करें पोलराइजेशन की, किसकी बात करें, पोलराइजेशन, तो सर पोलराइजेशन क्या हो रहा है, इधर बढ़ रहा है, इंक्रीज कर रहा है। पोलराइजेशन क्या कर रहा है, इंक्रीज। सर क्यों कर रहा है इंक्रीज? क्योंकि भाई इधर से इधर जाने पर कटायन तो सेम है लेकिन एनायन का साइज बढ़ रहा है। सर एनायन का साइज जितना बड़ा होगा, ये जितना बड़ा उतनी जल्दी पोलराइज हो जाएगा। सर पोलराइजेशन बढ़ रहा है, और अगर पोलराइजेशन बढ़ता है तो कोवेलेंट नेचर भी क्या होता है, बढ़ता है। इसका मतलब है सर इधर से इधर जाने पर पोलराइजेशन बढ़ रहा है तो कोवेलेंट नेचर भी क्या होगा हमारा, बढ़ेगा। सर कोवेलेंट नेचर भी हमारा क्या होगा, इंक्रीज होगा। सर कोवेलेंट नेचर इंक्रीज होगा तो हमें पता है आयनिक नेचर क्या हो जाएगा, आयनिक नेचर हमारा हो जाएगा कम, आयनिक नेचर क्या हो जाएगा, डिक्रीज, क्योंकि आयनिक नेचर कोवेलेंट नेचर के रेसिप्रोकल होता है, डिक्रीज हो जाएगा। और यहीं पर हम ये भी बता सकते हैं सर, इसके मेल्टिंग पॉइंट की बात करें तो मेल्टिंग पॉइंट भी क्या हो जाएगा इसका, मेल्टिंग पॉइंट भी कम हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जब आयनिक नेचर ही कम हो रहा है तो मेल्टिंग पॉइंट भी कम हो जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई सर। ये पहला क्वेश्चन था। दूसरा क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं। इस दूसरे क्वेश्चन में अगर मैं देखूं तो सर यहाँ पर B A plus M G C A S R और बी ए टू। अगर मैं एनायन की बात करूं C L two, C L two, C L two, C L two, C L, मतलब सब में सी एल एटम है, यानी सी एल एनायन है। एनायन का साइज इस बार फिक्स कर दिया, लेकिन कैटायन में देखो सर, जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व करो तो क्वेश्चन में देख लो, मोस्टली आपको मिल जाता है, या तो कैटायन की साइज सेम रख, दे रखे होंगे या फिर आपको एनायन सेम दे रखे होंगे। इस वाले केस में हमारे कैटायन सब में सेम थे, तो आप एनायन को देखो, एनायन का साइज बड़ा, पोलराइजेशन पावर ज्यादा, एनायन का साइज उसमें बड़ा, पोलराइजेशन पावर उसमें ज्यादा। लेकिन अगर आपको एनायन सेम दे रखे हैं तो फिर कैटायन को देख लीजिए, कैटायन का साइज जितना छोटा होगा पोलराइजेशन उतनी ही ज्यादा। और आपको पता है ये सारे के सारे एक ही ग्रुप के हैं, बेटा मांगे कार स्कूटर, ऐसे तो था, है, यही है, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium. सबसे छोटा साइज बेरिलियम का, सर इसका छोटा है, सबसे बड़ा साइज बेरियम का, इसका बड़ा है। इसका मतलब क्या है, इसका साइज छोटा है तो पोलराइजेशन ज्यादा होगा, कैटायन का साइज क्या होना चाहिए, कम। सर पोलराइजेशन इसमें ज्यादा होगा, इसका मतलब, और इसका साइज बड़ा है तो पोलराइजेशन क्या होगा, कम। सर इसमें पोलराइजेशन ज्यादा तो हम बोल सकते हैं सर इधर से अगर इधर हम जाते हैं तो पोलराइजेशन, पोलराइजेशन क्या हो रहा है भैया, कम हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। अगर पोलराइजेशन डिक्रीज होगा तो कोवेलेंट नेचर भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। कोवेलेंट नेचर भी क्या होगा भाई, डिक्रीज होगा। और अगर हमारा कोवेलेंट नेचर डिक्रीज होगा तो आयनिक नेचर क्या होगा, सर आयनिक नेचर बढ़ जाएगा। आयनिक नेचर क्या हो जाएगा? इंक्रीज। और आयनिक नेचर बढ़ा तो मेल्टिंग पॉइंट भी क्या हो जाएगा भाई? बढ़ जाएगा। मेल्टिंग पॉइंट भी क्या कर जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये लास्ट क्वेश्चन है हमारा, इसको हम देख लेते हैं। हमारा क्या है सर, पहले वाली टाइप का ही क्वेश्चन, और इसमें जो क्वेश्चन पूछा जाता है मोस्टली इसमें पूछा जाता है भाई आपको थर्मल स्टेबिलिटी। थर्मल स्टेबिलिटी क्या अगर हम इसको गर्म करें तो कौन ज्यादा स्टेबल है, यानी गर्म करने पर सबसे लेट कौन टूटेगा, क्वेश्चन हमारा ये होता है। इसमें हमें हमसे पूछा जाता है थर्मल स्टेबिलिटी, और सर थर्मल स्टेबिलिटी बताने का बेस्ट वही है फंडा। यहाँ पर भी C O three, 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 sir anion सब में सेम है, एनायन सेम है तो कटायन देख लीजिए, cation B E M G C A S R B अभी वाला है। इसका मतलब क्या है सर, इसमें, इसमें हमारा क्या होगा, पोलराइजेशन ज्यादा, क्योंकि ये साइज छोटा है। इसका मतलब है सर इसमें पोलराइजेशन ज्यादा होगा, तो इधर से इधर जाने पोलराइजेशन क्या होगा, कम। पोलराइजेशन क्या होगा भाई, पोलराइजेशन डिक्रीज करेगा। पोलराइजेशन डिक्रीज करेगा तो कोवेलेंट नेचर क्या होगा, कोवेलेंट नेचर की अगर मैं बात करूं तो वो क्या हो जाएगा भाई, बढ़ जाएगा। और कोवेलेंट नेचर सॉरी बढ़ेगा क्या, को घटेगा, क्योंकि जब हमारा पोलराइजेशन घट रहा है तो कोवेलेंट नेचर भी घटेगा, और कोवेलेंट नेचर घटेगा तो आयनिक नेचर क्या हो जाएगा भाई, बढ़ जाएगा। सर आयनिक नेचर हमारा क्या होता है, बढ़ता है। आयनिक नेचर बढ़ेगा तो मेल्टिंग पॉइंट भी बढ़ेगा। Melting point sir melting point को ही तो बोलते हैं थर्मल स्टेबिलिटी, काय को सर मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है सर, मेल्ट करना ही तो सॉलिड को लिक्विड में चेंज करना है ना, तो उसको मेल्ट करना होता है, उसको गर्म कर रहे होते हैं, तो जो जितनी लेट होगा यानी जिसका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होगा वो उतना ही ज्यादा थर्मल स्टेबल। तो सर सबसे ज्यादा थर्मल स्टेबल कौन हो जाता है हमारा, B A C O three, फिर S R C O three, फिर ये, फिर ये, फिर ये, सबसे ज्यादा वो रहेगा। इसका मतलब इधर से इधर जाने पर थर्मल स्टेबिलिटी, थर्मल स्टेबिलिटी भी क्या होगी हमारी, इंक्रीज होगी, मतलब बढ़े। तो मुझे लगता है इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। लेक्चर शायद थोड़ा सा लेंथी हो गया है, लेकिन कोई बात नहीं, अगले लेक्चर हम फिर से बहुत अच्छा सा टॉपिक लेके आएंगे। आपकी सारी की सारी यूनिट, सारे के सारे टॉपिक मैं बिल्कुल क्लियर करूंगा, कंप्लीट करूंगा। भाई आप इस चीज़ को जितना हो सके शेयर करो। Thanks for watching.